Hello everyone, welcome to Beginners Kitchen by Shalini. आज मैं लेकर आई हूँ ये ब्राउनी की रेसिपी। इस रेसिपी को मैंने पहले ही शॉर्ट वीडियो के माध्यम से पूछा था कि ये आ, क्या आप जानना चाहेंगे कि मैं कैसे बनाती हूँ? तो कई कमेंट्स आए थे कि हाँ जानना चाहते हैं। तो मैं यहाँ स्टेप बाय स्टेप बता रही हूँ। अगर आप बताई हुई सारी टिप्स को फॉलो करेंगे तो परफेक्ट ब्राउनी बन के निकलेगी। शुरुआत करते हैं। पहले यहाँ मैंने ड्राई मटेरियल लिया है एक कप मैदा। इस एक कप मैदे पे मैं चीनी पिसी हुई ले रही हूँ। ये लगभग पौन कप है या कह सकते हैं एक कप में थोड़ा सा कम। और आधा कप ये मैंने लिया है cocoa powder. अगर आपके पास cocoa powder ना हो तो आप हर्शी सिरप यूज़ कर सकते हैं। और ये लिया है बेकिंग पाउडर, ठीक है। यहाँ एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि बेकिंग सोडा नहीं यूज़ होना है, सिर्फ बेकिंग पाउडर यूज़ होगा। अब दूसरा स्टेप नंबर टू में ये मटेरियल आएँगे जो लिक्विड होंगे। लिक्विड में हमारा ये मैंने लिया है नींबू का रस लगभग एक चम्मच, और ये vanilla एसेंस है। ये आपकी इच्छा हो तो डालिएगा, नहीं है तो मत डालिएगा। साथ में एक कप मैदे के रेशियो पे मैं ले रही हूँ यहाँ पे थ्री फोर्थ कप मिल्क, यानी दूध जो लेंगे हम वो ऊपर से लगभग ट्वेंटी फाइव परसेंट जो है कम भरा होगा, ठीक है। साथ में लिया है ऑयल जो कि स्मेल नहीं होनी चाहिए, या फिर आप ले लीजिए बटर। अब करना क्या है, जो हमारा ये दूध लिया है हमने, इसमें एक चम्मच ये मैंने नींबू का रस डाल दिया। साथ में मैं ये vanilla एसेंस डाल रही हूँ, आपके पास ना हो तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, मत डालिए, बहुत बढ़िया ब्राउनी तब भी बनेगी। ये डाल लिया मैंने vanilla एसेंस। अब इसमें मैं डालूँगी रिफाइंड ऑयल जिसमें कि स्मेल ना हो, ठीक है। आप बटर हो तो बहुत ही अच्छा है, बटर डाल लीजिए। ये आठ चम्मच पड़ने हैं गिन के, ये आठ चम्मच पड़ेंगे। ये जो ऑयल होता है ना, ये इसको जो मॉइस्ट ब्राउनी बनती है उसमें हेल्प करता है। तो ये सारी चीज़ें मिक्स कर लेंगे हम अच्छे से। इसको बढ़िया से मिक्स कर लिया और इसको मिक्स करने के बाद हम साइड में रख देंगे। हर चीज़ अगर आप यहाँ पे पूरी वीडियो देखेंगे तो परफेक्टली आपकी ब्राउनी बनेगी, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। स्टेप नंबर टू में है हमारे पास सारी चीज़ों को मिक्स करना। कैसे? पहले हम ड्राई चीज़ों को मिक्स करेंगे। पहले ये मैदा लिया और इसे छानेंगे। छानने की क्या ज़रूरत है?
मैदा और सारी चीज़ें छानने के लिए जब हम करते हैं ये प्रोसेस तो सारी अच्छी से मिक्स हो जाती हैं। चीनी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। जैसे मुझे कम मीठा पसंद है तो ब्राउनी के लिए मैंने ये लिया है हाफ़ कप से ज़्यादा शुगर। आप एक कप पूरा भर के चीनी पिसी हुई ले सकते हैं ताकि आप अगर अच्छा मीठा पसंद करते हैं तो वो खूब अच्छी सी मिठास उसमें आ जाए। ठीक, अब ये cocoa powder है, उसको भी इसमें मैं मिक्स कर लूँगी। ये लगभग छः चम्मच है और अगर नापते हैं तो आधी कटोरी लगभग होगा ये। अब इसमें ये एक चम्मच पड़ेगा बेकिंग पाउडर। ध्यान रखिए, मैं फिर से बता रही हूँ, यहाँ बेकिंग पाउडर यूज़ होगा, लेकिन बेकिंग पाउडर के साथ में बेकिंग सोडा नहीं यूज़ होना है। मतलब मीठा सोडा नहीं यूज़ होना है। हमें सिर्फ ब्राउनी को सॉफ्ट बनाना है। यहाँ स्पॉन्जी जो आना चाहिए लुक केक जैसा, वो नहीं लाना है। इसीलिए हमें यहाँ पे सोडे की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। अब ये सारी चीज़ें मैंने छान ली तो अच्छे से मिक्स भी हो गई हैं। अब इसमें जो मैंने लिक्विड बना के तैयार करके रखा था, वो दूध में ऑयल और नींबू का रस मिला के वो इसमें मैं मिक्स कर दूँगी। धीरे धीरे करके सारी चीज़ें डालिए और अच्छा सा एक परफेक्ट बैटर बन के तैयार होगा। रेशियो ध्यान रखिएगा कि अगर एक कप मैदा है तो उस पर सेवेंटी फाइव परसेंट भरा हुआ कप रहेगा दूध का, उतना ही यूज़ होना है। साथ में आठ चम्मच बटर या फिर घी या ऑयल जो यूज़ करना चाहें। ये रेशियो इतना परफेक्ट होगा कि आपका बिल्कुल भी मटेरियल जो है वो बनके जब तैयार होगी ब्राउनी तो परफेक्ट बनके तैयार होगी। इसे खूब अच्छे से मिक्स कर लेंगे, लम्स एक भी ना बचें और एक स्मूथ सा बैटर बनके तैयार होगा। बढ़िया, खूब शाइनी सा दिख रहा है। ये ग्लॉसी और शाइनी लुक जो है वो वो जो हमने ऑयल यूज़ किया है उसकी वजह से आता है और ये बनने के बाद भी इसीलिए खूब मॉइस्चर वाला रहता है। अब क्या करेंगे, मेरी ये बेकिंग के लिए जो मोल्ड है इसमें मैं ऐसे करके ऑयल लगा ले रही हूँ। खूब अच्छे से इसको ग्रीस कर लिया और आप चाहिए तो मैदे की डस्टिंग कर दीजिए, आपको बिल्कुल भी बटर पेपर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर है बटर पेपर तो वेल एंड गुड, और अगर नहीं है और आप चाहते हैं कि मैदा ना यूज़ करके कुछ यूज़ करिए तो एक सिंपल सा किसी भी कॉपी का पेज ले लीजिए जो जिस पे लिखा हुआ ना हो, प्लेन पेपर का, और आराम से उस पर हल्का सा तेल लगा के, ऑयल लगा के, ग्रीस करके यूज़ कर लीजिए, परफेक्ट आपका बन के निकल आएगा, बिल्कुल चिपकेगा नहीं और वो वही बटर पेपर की तरह काम करेगा। इसे मैंने अच्छे से सेट कर लिया, अंदर और बाहर हर तरफ से। ये पहले भी लगाया था ऑयल और अब इस बटर पेपर को लगाने के बाद भी मैं ऊपर से इसको हल्का सा ग्रीस करूँगी, ऑयलिंग करूँगी। अब ऑयलिंग कर लिया था मैंने पहले ही। अब इसमें ये पूरा मटेरियल मैं पोर कर दूँगी। मटेरियल आधा ही डालना है, अभी पूरा नहीं डालना है, क्योंकि इसमें मैं, मेरे पास है इसलिए मैं इसे यूज़ कर रही हूँ। आपके पास ना हो तो ये कोई बहुत ज़रूरी चीज़ नहीं है इसमें डालने वाली। इसको हल्का सा फ्लैट अच्छे से करके, ये मेरे पास चोको चिप्स और कुछ वॉलनट पड़े हुए हैं, ठीक है। अखरोट के टुकड़ों को छोटा-छोटा सा काट लिया है और चोको चिप्स ऑलरेडी अपने बिल्कुल सुंदर से शेप में होते हैं। इसको खूब अच्छा सा यहाँ पे मैं डाल देती हूँ। ये ब्राउनी के बीच में आता है ना तो बड़ा ही टेस्टी लगता है। मान लीजिए आपके पास चोको चिप्स नहीं है और आपको ये टेस्ट चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है, आप एक छोटा वाला चॉकलेट ले लीजिए दस रुपये वाला और उसके छोटे-छोटे टुकड़े करके बीच-बीच में ऐसे ही स्प्रेड कर दीजिएगा और परफेक्ट वही टेस्ट आएगा जो चोको चिप्स डालने से आता है, ठीक है। बचा हुआ मटेरियल भी मैं इसके ऊपर से अच्छे से पोर कर दूंगी, सारा इसमें डाल के आराम से, और इसे टैप कर लेंगे ताकि फ्लैट हो जाए ये, ऊपर से इसमें से बबल जो अंदर हों वो भी निकल जाएं। आप इसे अगर ओवन पे बनाते हैं तो ये लगभग 10 मिनट से 15 मिनट में आराम से बनके तैयार हो जाएगी। अब ऊपर से भी मैं थोड़े से ये अखरोट के टुकड़े इस पे सजा देती हूँ और डाल दिया ये ऊपर से अच्छे से। और थोड़े से और चोको चिप्स मेरे पास बचे हैं, उन्हें भी मैं डाल देती हूँ। बढ़िया से ये फैला दिया इसके ऊपर। अब इसे मैं कढ़ाई में बना रही हूँ क्योंकि मैं ओवन के बिना दिखाना चाह रही थी। तो कढ़ाई को पहले मैंने प्री हीट कर लिया है पंद्रह मिनट के लिए मीडियम आंच पे। ध्यान रखिएगा, इसका एक बहुत बढ़िया सीक्रेट ये है कि नमक कम मत रखिएगा, क्योंकि स्टार्टिंग में मैंने कम नमक रखा था जब मैं शुरुआती दौर में अपना बनाती थी केक या ब्राउनी, तो अच्छे से नहीं बेक होती थी। तो मैंने इसमें जब एक पूरा पैकेट यूज़ किया है तो ये बहुत अच्छा हीटअप हो जाता है। अब मेरे इस ब्राउनी को 25 मिनट लगे हैं पकने में। मैं इसे खोल के देख लेती हूँ। वेरी नाइस, कितना परफेक्ट ग्लॉसी लुक दिख रहा है, बिल्कुल चमकदार है ना, बहुत सुंदर दिख रहा है, परफेक्ट बना है ये। इसे मैं निकाल लेती हूँ। इसमें 25 मिनट लगे हैं मीडियम फ्लेम पे, उससे ज़्यादा नहीं लगेंगे। ये मैं इसे हटा लूँगी और चाकू पहले लगा के देखते हैं ये पकी है कि नहीं। परफेक्ट, चाकू पे बिल्कुल भी मटेरियल चिपका नहीं है, इट मीन्स बहुत बढ़िया बन के तैयार हुआ है। अब इसको मैं कट कर लेती हूँ।
बड़े चौकोर पीसेज इसके निकालने हैं तो मैं जो है पहले साइड में कट लगा लूँगी, बीच में ना लगा के, ताकि जो हमें चौकोर टुकड़े चाहिए वो मिल जाए, क्योंकि मेरी बेकिंग ट्रे जो थी वो सर्कल शेप में थी तो ब्राउनी को चौकोर शेप में देना है मुझे। तो किनारे से पहले काट लेंगे। आराम से इसके टुकड़े हो जा रहे हैं, चाकू पे बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है ब्राउनी का मटेरियल, परफेक्ट बेक होकर निकला है। देखिए, बिना माइक्रोवेव और बिना ओवन के हम कढ़ाई में कितना परफेक्टली बेक कर सकते हैं। आप बिस्किट बनाना चाहिए, आप केक बनाना चाहिए या ब्राउनी बनाना चाहिए, सब कुछ हम कुकर में या कढ़ाई में इस तरीके से नमक डाल के और उसको अच्छा सा हीट हीट जब अंदर पैदा होती है उसके और वो खूब अच्छा सा गर्म हो जाता है तो एक ओवन की तरह ही वो काम करता है। ये परफेक्टली कट गया है। मैं आपको एक टुकड़ा उठा के दिखा रही हूँ, कितना मॉइस्ट सा परफेक्ट सा बना हुआ है, है ना, बहुत सुंदर सा दिख रहा है। ये अब मैं इसको आ, खाने के लिए गर्मा गर्म ही खाया जाता है ये ब्राउनी। तो खाने के लिए ब्राउनी के साथ में मैंने बनाया है ये सिरप, चॉकलेट सिरप, घर का बना हुआ है, परफेक्ट है। अगर आप बनाना चाहते हैं तो मैं इसका भी वीडियो आगे अपलोड करूँगी। बहुत ही आसान है चॉकलेट सिरप बनाना और इस गरम गरम ब्राउनी के साथ में चॉकलेट सिरप डाल के जब हम खाते हैं ना, बहुत ही गज़ब का टेस्ट आता है, बहुत ही टेस्टी बनती है। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली जो वीडियोज़ हैं उनका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। तो फिर ऐसे ही सपोर्ट बनाए रखिए, मेरे वीडियोस को देखते रहिए। मैं आपको ये काट के भी दिखा दे रही हूँ कि कितना सॉफ्ट है ये ब्राउनी, परफेक्ट है। आप बनाइए और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपकी ब्राउनी सेम ऐसी ही बढ़िया सी सॉफ्ट सी बनी है कि नहीं, कहाँ मुझसे कमियाँ रह गई हैं या आप बनाते समय कहीं भी आपकी कम ठीक बनी है तो मुझसे शेयर करिए, बात करिए। हम आपस में बात करके ये जान सकते हैं कि कहाँ कमियाँ रह गई हैं, उसको हम सुधार के अच्छा और अच्छा बना सकते हैं। Thank you for watching.